अस्सलाम वालेकुम एस्पायरेंट्स। एस्पायरेंट्स, हमारा आज का टॉपिक है Acid rain. हम Causes देखेंगे, अफेक्ट्स देखेंगे, फॉर्मेशन देखेंगे और देखेंगे कि कौन से कंट्रीज़ इसके ज़्यादा प्रोन हैं और क्यों हैं प्रोन। सबसे पहले डेफिनेशन। डेफिनेशन में हम ये देखते हैं कि जब आपके बारिश के पानी में सल्फ्यूरिक एसिड की क्वांटिटी बढ़ जाए और आपके जो है नाइट्रोजन नाइट्रिक एसिड की क्वांटिटी बढ़ जाए तो हम इसको कहते हैं Acid rain. अब ये होती क्यों है? ये होती है जब हम माहौल में किसी भी तरह से सल्फ़र डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड्स हम रिलीज़ करते हैं, वो जाके क्लाउड्स में मिक्स हो जाते हैं वाटर से, और बाद में जितनी भी बारिश होती है स्नो के फॉर्म में, रेन के फॉर्म में या गैसेस के फॉर्म में, तो वो आपकी कहलाई जाती है Acid rain. अच्छा, पानी का जो पीएच है, आपका पावर ऑफ हाइड्रोजन है, वो होता है सेवन। ना ये एसिडिक होता है ना आपका बेसिक होता है। अगर सेवन से कम होगा तो एसिडिक होगा, अगर सेवन से ज़्यादा होगा तो बेसिक होगा। तो सल्फ्यूरिक एसिड के केस में आपके पास ये सेवन से कम हो जाता है। आगे हम देखते हैं प्रोसेस। प्रोसेस में मैंने आपको बताया, यहाँ पे ये विजुअल रिप्रेजेंटेशन की मदद से मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से इंडस्ट्रीज़ की वजह से सल्फ़र डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन के ऑक्साइड जाके क्लाउड्स में मिक्स हो जाते हैं, और यहाँ से आपके व्हीकल्स के निकलने के इमिशंस की वजह से यही सेम दो कंपाउंड जाके क्लाउड्स में मिक्स हो जाते हैं। जब ये वाटर के साथ मिक्स होते हैं तो ये इक्वेशंस बनती हैं। इक्वेशंस बनती हैं तो यहाँ पे आपके पास जो नेट प्रोडक्ट है वो सल्फ्यूरिक एसिड और आपके पास नाइट्रिक एसिड, और बाद में ये गैसेस की फॉर्म में, स्नो की फॉर्म में और एसिड की रेन की फॉर्म में प्रेसिपिटेट होती हैं। यह है इनकी केमिकल रिप्रेजेंटेशन। यहाँ अगर आप पेपर में मेंशन कर देते हैं तो ये ज़्यादा अच्छी बात है। यहाँ पे मैंने इक्वेशन बैलेंस की हुई है। सल्फर डाइऑक्साइड का एक मालिक्यूल है, वाटर का एक मालिक्यूल है और आधा मालिक्यूल आपका ऑक्सीजन का है, तो यहाँ पे एक सल्फ्यूरिक एसिड का मालिक्यूल है। अच्छा, अगर यहाँ पे दो नाइट्रिक ऑक्साइड के मालिक्यूल हैं, अगर वाटर का एक मालिक्यूल है और आधा मालिक्यूल आपका ऑक्सीजन का है, तो ये तीनों एडिशन रिएक्शन करके आपके बाद दो जो है H N O three form करते हैं। ये इनकी केमिकल रिप्रेजेंटेशन है। Then हम अगर Causes देखें तो सबसे प्राइमरी काज है हमारे पास fossil fuel combustion. Fossil fuel आपका कहते हैं कि कोई भी ऑयल हो आपके पास, केरोसिन हो, डीजल हो, पेट्रोल हो, नेचुरल गैस हो या कोयल कोल हो, अगर इसको आप कंबस्ट करते हैं यानी जलाते हैं तो उस जलने की वजह से आपके पास बाय प्रोडक्ट जो धुआं निकलेगा उसमें आपका सल्फर डाइऑक्साइड भी मौजूद होगा और नाइट्रोजन ऑक्साइड्स भी मौजूद होंगे। सबसे प्राइमरी काज ये है। फिर हमारे पास दूसरा कॉज है इंडस्ट्रीज़ का। इंडस्ट्रीज़ में मैन्युफैक्चरिंग, माइनिंग, रिफाइनिंग जितने भी प्रोसेस हैं आपको पता है कि उसमें कहीं ना कहीं जनरेटर्स यूज़ हो रहे हैं और या कहीं ना कहीं भट्टियाँ यूज़ हो रही हैं जिससे धुआं निकल रहा है और सेम यही दो कंपाउंड उसमें मिक्स हो जाते हैं।
देन हमारे पास है व्हीकल एमिशंस, गाड़ियों से भी धुआं निकलता है, भले ही यूरो टेक्नोलॉजी आ गई है, यूरो फाइव तक पहुंच गए, पर अभी भी काफ़ी व्हीकल्स हैं यूरो टू टेक्नोलॉजी पे चल रही हैं। इस वजह से यहाँ पे गाड़ियों में धुआं जो है वो बहुत ज़्यादा निकलता है और यहाँ से यही दो कंपाउंड्स जाके क्लाउड्स में मिक्स हो जाते हैं। देन हमारे पास पावर जनरेशन, जितने भी हमारे पास डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उनमें अभी भी पावर जनरेशन जो है वो आपके जनरेटर्स के थ्रू हो रही है, आपका ऑयल बर्न करने से हो रही है। जैसे आप पाकिस्तान का एग्जांपल ले लें तो हमारी सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट जो बिजली है वो आपकी ऑयल की मदद से बनती है, इसीलिए हमारे हाईएस्ट इंपोर्ट्स जो हैं वो ऑयल है। अच्छा, देन हमारे पास है एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़। नाइट्रोजन बेस्ड हम फर्टिलाइज़र्स यूज़ करते हैं, तो ज़्यादा नाइट्रोजन एयर में अगर फैल जाती है तो इसी तरह से रिलीज़ होकर आपके क्लाउड्स में मिक्स हो जाती है, तो एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ भी एक काज है। देन हमारे पास है फॉरेस्ट फायर, अगर जंगल में आग लग जाती है तो सेम आपके आग लगने की वजह से यही दो कंपाउंड रिलीज़ होते हैं और सेम यही काज क्रिएट करते हैं। देन है हमारे पास नेचुरल काज हैं कुछ। नेचुरल में हमारे पास वोल्केनिक इरप्शन है, अगर वोल्केनोज आपके इरप्ट होते हैं तो आपके डिफरेंट गैसेज रिलीज़ होती हैं, गैसेस फॉर्म में भी, सॉलिड फॉर्म में भी और जो है ड्रॉपलेट्स के फॉर्म में भी, तो वहाँ पे भी हमारे पास ये दो कंपाउंड देखने को मिलते हैं। फिर हमारे पास इंडस्ट्रियल वेस्ट, तो इंडस्ट्रियल वेस्ट में आपके पास हज़ार्डियस मटेरियल होता है, तो ये दो भी गैसेस मौजूद होती हैं। अच्छा, एसिडिक डिपोजिशन के अदर सोर्सेज भी हो सकते हैं। अदर सोर्सेज में आप कहीं ना कहीं किसी भी तरह से गैस रिलीज़ कर रहे हो आप, आ, या कहीं से फोग जो है क्लाउड्स में जाके मिक्स हो जाए, मतलब यही सारी चीज़ें हैं मिक्स करके कि दूसरे Causes भी हो सकते हैं। सिलेंडर वगैरह से आप बिजली, सिलेंडर वगैरह से अगर आप कोई कुकिंग करते हैं तो वो भी काज हो गया जैसे। अच्छा, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट, सेम बात है, अगर ऑटोमोबाइल ज़्यादा यूज़ होंगे तो ज़्यादा यूज़ होने की वजह से इमिशन का सोर्स ज़्यादा बढ़ेगा और इसी तरह से Acid rain होगा। आगे बढ़ते हैं अफेक्ट्स। अच्छा, Acid rain होने की वजह से क्या चीज़ें अफेक्ट होती हैं, क्या इम्प्लीकेशंस हैं, वो देखते हैं। सबसे पहला है सॉइल की एसिडिफिकेशन। जो हमारी सॉइल है वो ज़्यादा एसिड एसिडिक एसिडिक होती जाती है। सॉइल के एसिडिक होने से उसमें जितना भी एग्रीकल्चर होगा वो भी ख़राब होगा। अगर आप उस पर कोई बिल्डिंग खड़ी करते हैं वो भी कहीं आगे चल के गिर जाएगी। उसमें जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। फिर आपके जो अगर एग्रीकल्चर से आप उसमें बनाई हुई जो है फार्मिंग से बनाई हुई जो जितनी भी प्रोडक्ट्स हैं आप अगर यूटिलाइज़ करते हैं ह्यूमन तो उनकी हेल्थ भी ख़राब होती है। देन हमारे पास डैमेज टू फॉरेस्ट, अगर कि यही Acid rain जो है आपके फॉरेस्ट में होती है तो सारा उनका इकोसिस्टम ख़राब हो जाता है, लीव्स वगैरह जितने भी हैं डिजीज़ उन पे पेस्ट आ जाते हैं और पूरा फॉरेस्ट ख़राब होने को होता है।
देन हमारे पास है एक्वेटिक इकोसिस्टम। इकोसिस्टम हमारा जो है वो ख़राब हो जाता है कि अगर Acid rain आपके डायरेक्ट जो है पानी में, यानी लेक्स बनी हुई हैं या आप, आपके समंदर है, वहाँ पे अगर आ जाती है तो आपके जितने भी एक्वेटिक लाइफ है, फ़िश वगैरह है, एम्फीबियंस हैं, आपके पास इंसेक्ट्स हैं, तो इन सब की गिल्स में वो आपके दोनों कंपोनेंट्स चले जाते हैं, दोनों कंपाउंड्स चले जाते हैं, जिसकी वजह से उनकी हेल्थ ख़राब होती है। और हेल्थ ख़राब होने की वजह से अगर एक उनमें से कोई क्रिएचर बीच में से ख़त्म हो गया तो इकोसिस्टम की लाइफ जो साइकिल है वो सारी ब्रेक हो जाती है और साइकिल ब्रेक होने की वजह से जितने भी उस पर रिलाई कर रहे थे वो सारे टूट जाते हैं और वो सारा इकोसिस्टम ख़त्म हो जाता है। देन है हमारे पास डैमेज टू एक्वेटिक हैबिटेट्स। यही अभी डिस्कस किया हमने कि एक्वेटिक हैबिटेट्स जितने भी हैं, फिशेज़ हैं हमारे पास, एम्फीबियंस हैं हमारे पास, इन्वर्टिब्रेट्स हैं हमारे पास, वो सारे डैमेज होते हैं, उनको ख़तरा होता है। देन हमारे पास है corrosion of buildings and infrastructure. अगर आपके पास जितने भी बिल्डिंग्स हैं, मॉन्यूमेंट्स हैं, स्टेचूज़ हैं, अगर उन पर डायरेक्ट रेन होती है या डिपोजिशन होती है तो आहिस्ता आहिस्ता वो इरोड होके ख़त्म होना शुरू हो जाते हैं। हिस्टोरिकल और कल्चरल आर्टिफैक्ट भी इसी का शिकार होंगे। आपके पास मॉन्यूमेंट्स हैं, पेंटिंग्स हैं, अगर किसी तरह से इन पे जो है एसिडिक रेन हो गई तो ये भी ख़राब हो जाएंगे। सॉइल लीचिंग, ये एक बड़ा मज़ेदार कॉन्सेप्ट है कि अगर डायरेक्ट जो है आपकी रेन जो है सरफेस पे आपके सॉइल पे आ जाए तो क्या होगा कि आहिस्ता आहिस्ता लीचिंग करके वो एसिड का पानी नीचे जाता जाएगा और जहाँ पे आपके पास पूल बना हुआ है, जहाँ पे पानी शुरू हो रहा है, वाटर टेबल जो आपका वाटर टेबल में अगर ये सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड मिक्स हो गया तो आप ऐसे समझें कि जर से हम जो जितना भी पानी निकालेंगे वो भी आपका एसिडिक पानी होगा और जितना भी आप एग्रीकल्चर को देंगे पंप्स के थ्रू वो भी आपका वही एसिडिक होगा। तो लीचिंग करके सॉइल से आपके पास वाटर टेबल भी ख़राब हो रही है। देन हमारे पास है डैमेज टू एग्रीकल्चरल क्रॉप्स। अगर हमारी ज़मीन ही ख़राब हो रही है, उस पर जितना भी एग्रीकल्चर ग्रो होगा वो भी ख़राब होगा। अच्छा, अब इसके देखते हैं हम फॉर्मेशन के टाइप्स। अब अगर के किसी भी तरह से प्रेसिपिटेट हो तो हम उसे वेट डिपोजिशन कहते हैं। प्रेसिपिटेट कहते हैं स्नो को, आपके रेन को, फॉग को, इन सारों को मिला के हम कहते हैं प्रेसिपिटेट। तो आपकी अगर वेट डिपोजिशन हो रही है तो आपका क्या होगा कि डायरेक्ट पानी जो है वो बारिश की मदद से, स्नो की मदद से, फॉग की मदद से डायरेक्ट गिरेगा। तो इसकी जो है डिस्टेंस जो है वो ज़्यादा हो जाता है। सपोज़ करें यहाँ पे सोर्स से जनरेट हुआ, इंडस्ट्री यहाँ लगी हुई थी, यहाँ से एमिट हुआ, यहाँ से क्लाउड बना, पर क्लाउड चलते चलते यहाँ पहुँच गया और यहाँ पे उसने जो है अपनी वेट डिपोजिशन कर दी। तो वेट डिपोजिशन का डिस्टेंस जो होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। दूसरी तरफ हमारे पास होता है ड्राई डिपोजिशन। ड्राई डिपोजिशन ऐसे कहते हैं कि गैसेस की फॉर्म में या फिर आपके जो है और कौन सी है हमारे पास, मेनली जो है हमारे पास गैसेस की फॉर्म है या ड्राई पार्टिकल्स की फॉर्म है। अगर इनकी वजह से डायरेक्ट जो है आपके पार्टिकल्स आपके आके बिल्डिंग्स पे रुक जाते हैं या गैसेस की फॉर्म में आपके रिलीज़ होती हैं गैसेस वगैरह सल्फ्यूरिक एसिड की, नाइट्रिक एसिड की, तो उसे हम जो है ड्राई डिपोजिशन कहते हैं। तो हमने वेट डिपोजिशन में ये देखा कि रेन, स्नो और फोग की मदद से अगर आपके सल्फ्यूरिक एसिड आपके पानी में मिल जाए और उससे रेन हो तो उसे वेट डिपोजिशन कहते हैं। ड्राई डिपोजिशन में हमने देखा कि गैसेस और जो है आपके ड्राई पार्टिकल्स किसी भी बिल्डिंग्स पे आपके आ जाएँ या सॉइल में मिक्स हो जाएँ तो वहाँ पे, तो इसका जो है डिस्टेंस बिल्कुल मिनिमम होता है, ये इतना दूर तक नहीं फैल जा फैलता। यहाँ से अगर सोर्स क्रिएट हुआ, आपके इंडस्ट्री से एमिशन हुई, तो जैसे ही एमिशन हुई आपके जो गैसेस हैं वो यहाँ पे गिर जाएंगी, जो एग्रीकल्चर साथ में होगा। जैसे आपको पता है कि जब इंडिया वगैरह में सर्दियों के मौसम में नवंबर दिसंबर में वो वहाँ पे एग्रीकल्चर को अपने अपने को बर्न करते हैं इंडिया में, पंजाब स्टेट में या फिर साथ लाहौर के जितने भी हैं, तो वहाँ से क्या होता है डायरेक्ट जो है ड्राई डिपोजिशन होती है लाहौर में। लाहौर में जो है आपको धुआं नज़र आता है और जो है आपको अपनी पूरी माहौल जो है एनवायरनमेंट जो है ख़राब नज़र आता आता है। तो वो जो सारा है फोग और स्मोक वो सारा आपका ड्राई डिपोजिशन है। अच्छा, ये हमारे पास तीसरी टाइप कहलाती है। ये हमारे जो है CSS में तो हम इंक्लूड नहीं करते, पर वैसे एक ही होती है, एग्जिस्ट करती है। वहाँ पे अगर वेट डिपोजिशन में से आप फोग और क्लाउड को निकाल दें, ठीक है, तो आपके पास ये एक अलग से किस्म बन जाती है, पर हम वेट डिपोजिशन में ही काउंट करते हैं इसको। चलें अब आगे देखते हैं कंट्रीज़ कौन से ज़्यादा प्रोन है। कंट्रीज़ वही ज़्यादा प्रोन हैं जिनमें इंडस्ट्रीज़ ज़्यादा हैं और जिनमें एग्रीकल्चर वगैरह जो है वो वो प्रैक्टिसेस ज़्यादा हैं, जो फर्टिलाइज़र की तरफ जाते हैं। सबसे पहले हमारे पास चाइना आ जाता है, फिर यूएसए आ जाता है, Germany, UK, Poland, Russia, Canada, India, Japan और साउथ कोरिया। ये कंट्रीज़ ज़्यादा प्रोन है। ये क्यों ज़्यादा प्रोन है, वजह इनकी क्या है कि इनकी हायर रिलायंस है जी कोल से हम ये ज़्यादातर एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं, जिसमें यूएसए ख़ास तौर पे दुनिया का लार्जेस्ट कोल प्रोड्यूसर आपका यूएसए है। देन आपके पास अर्बनाइजेशन इनके पास बहुत ज़्यादा है। अर्बनाइजेशन जितनी ज़्यादा होगी उतनी जो है आपके बिजली की ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी और आप उसमें एनर्जी प्रोडक्शन में ज़्यादा जाएंगे, और भी काफ़ी फैक्टर्स हैं। अच्छा, हिस्टोरिकल एमिशंस हैं। यहाँ पे आपने देखा है कि आपके पास इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन यहीं पे आया था, इन्हीं कंट्रीज़ में आया था, तो इन्होंने काफ़ी बुरी प्रैक्टिसेस की हैं, पता नहीं कौन कौन से तजर्बे किए हैं, पता नहीं कौन सी गैसेस जो हैं माहौल में इमिट करके देखी हैं और क्या क्या जला के देखा है। तो हिस्टोरिकल एमिशन ये है कि सौ साल से जितनी भी एक्टिविटीज़ कर रहे हैं अब उसका नतीजा भुगत रहे हैं।
देन इनके पास है ट्रांसपोर्टेशन एमिशंस। अब आपको पता है जर्मनी जो है हब है आपका ऑटोमोबाइल्स का, तो जर्मनी देखें आपके वो ज़्यादा प्रोन है क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन उधर ज़्यादा है, हर बंदे के पास अपनी गाड़ी है, तो जितनी भी गाड़ियाँ ज़्यादा होंगी ज़्यादा होंगी तो एमिशन ज़्यादा होगी। देन है माइनिंग। माइनिंग एक्टिविटीज़ भी अगर ज़्यादा करेंगे, ज़्यादा एक्सट्रैक्ट करेंगे, माइनिंग करेंगे तो वहीं पे होगी। अब यूएसए में आप देखें कि मोर देन हंड्रेड जो है मिनरल्स वो माइनिंग कर रहे हैं, ज़मीन से निकालते हैं, तो निकालने में जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं वो बर्न करते हैं, उनको साफ़ करते हैं, पिघला के उसको नई शेप देते हैं, तो दोबारा से ये गैसेस रिलीज़ होती हैं। तो हमने ये टॉपिक मेरे ख्याल से अच्छे से देख लिया है। तो यहाँ पे हमारा ये लेक्चर कंप्लीट होता है। थैंक यू स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़।